इस वीडियो में हम संस्कृत सुबोध कक्षा 5 की कार्यपुस्तिका के 16वें पाठ की वर्कशीट का हल देखेंगे। काकस्य उद्यम है कौवे का परिश्रम, इस पर आधारित ये एक कहानी है, तो इसको आपको ध्यान से देखना है। पहला प्रश्न है इसमें, चित्राणि दृष्ट्वा तद्विषये वाक्यानि लिखत। चित्र को देख करके उसके बारे में वाक्य लिखने हैं आपको। तो यहाँ पर ये कौवे की और एक प्यासा कौवा होता है उसकी कहानी है, जिसमें वो मेहनत करके पानी पीता है, लेकिन पानी पीने के लिए उसे काफ़ी परिश्रम, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो यहाँ पर तीन चित्र आपको दिखाए गए हैं। पहले चित्र में यहाँ पर देखिए, ये कौवा घड़े के ऊपर बैठा है और उसमें कुछ देख रहा है। इसके बाद दूसरे चित्र में ये कौवा घड़े के ऊपर बैठा है और उसमें कुछ डाल रहा है, और तीसरे चित्र में ये कौवा पानी पी रहा है। तो पानी पीने के लिए कौवा बहुत मेहनत करता है, तो उसी के विषय में ये कहानी है। तो चित्रों के अनुसार वाक्य आपको लिखने हैं। तो जैसे ये वाक्य हमने लिखे हैं, एकस्मिन वने एकः काकः आसीत्। एक जंगल में एक कौवा था। एकदा सह पिपासया आकुलः अभवत्। एक दिन वह प्यास से व्याकुल हुआ। सह जलाशयम अन्वेष्टु इतस्ततः अभ्रमत। वह जलाशय की खोज में इधर उधर घूमा, किंतु सुदूरम यावत् कुत्रापि जलाशयम न अपश्यत। किंतु दूर दूर तक उसे कोई जलाशय नहीं दिखाई दिया। अंते सह एकम घटम अलभत। अंत में उसे एक घड़ा मिला। तस्मिन घटे स्वल्पम जलम आसीत। उस घड़े में बहुत थोड़ा सा पानी था। अतः सह जलम पातुम असमर्थ अभवत। इसलिए वह पानी पीने में असमर्थ था। अथ सह एकम उपायम अचिंत्यत। इसलिए उसने एक उपाय सोचा, उसे एक तरकीब समझ आई। तो क्या समझ आई? सह दूरात पाषाण खंडानी अनीय घटे अक्षिपत एवं क्रमेण जलम उपरि समागच्छत। वह दूर से कुछ कंकड़ पत्थर के टुकड़े लाया और घड़े में डालता रहा और धीरे धीरे पानी ऊपर आता रहा। आगे देखते हैं इस चित्र में जब पानी ऊपर आ जाता है तो कौवा पानी पी लेता है। काकः जलम पीत्वा सुखी अभवत। तो कौवा पानी पी करके उसने बहुत सुख महसूस किया, बहुत सुखी हुआ। उद्यमस्य प्रभावेण काकः सफलः अभवत। परिश्रम के कारण ही कौवा सफल हुआ।
उद्यमस्य प्रभावेण एव सर्वे जीवने सफलाः भवन्ति। परिश्रम से ही सभी का जीवन सफल होता है। उक्तम च, बिल्कुल सही कहा गया है, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथः। परिश्रम करने से कार्य सफल होते हैं, कार्य पूरे होते हैं। केवल मन में सोचने से ऐसा नहीं होता है। मन में सोचने से कुछ नहीं होता है, कार्य करने से, मेहनत करने से ही सफलता हमें मिलती है। तो इस तरह से आप इसको पूरा कर लेंगे। अब हम देखते हैं आगे अपने अगले प्रश्न को। प्रश्न दो है हमारा, उदाहरणानुसारम वाक्य निर्माणम कुरुत। उदाहरण के अनुसार आपको वाक्य निर्माण करने हैं। यहाँ पर तीन स्तंभ आपको दिए गए हैं। ये पहला स्तंभ है, ये दूसरा, ये तीसरा। इन तीनों स्तंभों में से शब्दों का चयन करके आपको सार्थक वाक्य बनाने हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने वाक्यों का निर्माण कर दिया है। आप यहाँ से देख करके इन्हें अपनी कार्यपुस्तिका में भर सकते हैं। जैसे एक वाक्य उदाहरण के अनुसार इन्होंने बनाया है, एकस्मिन वने एकः काकः आसीत। एक जंगल में एक कौवा रहता था। अब इसी तरह से हमने भी वाक्यों को मिल, शब्दों को मिला करके वाक्य बनाए हैं। जैसे सह एकम घटम अलभत, क्रमेण जलम, यहाँ पर आएगा ऊपरी, क्रमेण जलम ऊपरी समागच्छत, जलाशयम वने इतस्ततः अभ्रमत, उद्यमस्य प्रभावेण एव सर्वे जीवने सफलाः भवन्ति। परिश्रम के कारण ही सभी का जीवन सफल होता है। सह पिपाशया अकुलः अभवत्, काकः एकम उपायम अचिन्तयत्। एकस्मिन् वने एकः काकः आसीत्। तो हमने यहाँ पर शब्दों को चयन करके वाक्य बना दिए हैं। इसी तरह से आप भी वाक्य बना लेना, यहाँ से देख करके अपनी कार्यपुस्तिका में भर लेना इन्हें। तो ये अब हम देखते हैं आगे इसमें अपने अगले प्रश्न को। प्रश्न तीन है हमारा, लट लकारे परिवर्तयत। लट लकार में परिवर्तित करो, बदलो। देखिए संस्कृत में यहाँ पर लंग लकार और लट लकार, लंग लकार का मतलब भूतकाल होता है, लट लकार मतलब वर्तमान काल होता है। तो यहाँ पर ये जो शब्द दिए गए हैं ये लंग लकार में है, भूतकाल में है। इन्हें हमने एक, एक वचन के रूप में लट लकार यानी वर्तमान काल में बदलना है। तो देखते हैं, जैसे यहाँ पर इन्होंने बदल के भी दिखाया है आसीत, ये बहु, ये भूतकाल में है, वर्तमान में ये हो जाएगा अस्ति। ऐसे ही अभवत, ये वर्तमान में हो जाएगा भवति, अभ्रमत भ्रमति, अपश्यत पश्यति, अलभत लट लकार यानी वर्तमान काल में लभते। अचिंतयत ये वर्तमान में होगा चिंतयति। अगच्छत इसको वर्तमान में यानी लट लकार में लिखेंगे गच्छति। तो इस तरह से आप इनको बदलेंगे। अब हम देखते हैं इसमें अपने अंतिम प्रश्न को। प्रश्न चार है हमारा, पाठात अव्यय पदानि चित्वा लिखत। पाठ से अव्यय पदों का चयन करके लिखो। जैसे एकदा, कुत्रापि, इतस्ततः, एव, च, इह, अपि, अथ, एवं। तो ये यहाँ पर कुछ अव्यय शब्द दिए गए हैं इस पाठ में, उनका चयन करके हमने लिख दिया है। अव्यय शब्द वे होते हैं जिनका रूप लिंग, वचन, कारक, लकार आदि के अनुसार नहीं बदलता है, उन्हें हम अव्यय शब्द कहते हैं। वो एक जैसे रहते हैं। तो ये इस पाठ में कुछ अव्यय शब्द हैं, उनको भी हमने लिख दिया है। तो इस तरह से ये हमारा संस्कृत सुबोध कक्षा 5 की जो कार्यपुस्तिका है उसके हमने सोलहवें पाठ की वर्कशीट का हल यहाँ पर किया है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया करके इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।